बिना गैस जलाए और बहुती कम महनत में घर पर बनाए बहुती असान तरीके से बहुती क्रीमी चौकलेट़ी यमी आइस क्रीम इस आइस क्रीम का बनाने के लिए हमने याँ पर ओरियो बिसकुट का इस्तिमाल किया है हमने यहाँ पर लगबग एक पैकेट जो है ओर्यो बिस्कृट लेके मिकसर जार में डाला है और हम लोग इसे बारिक पीस लेंगे यह आइस क्रीम बच्चों के साथ साथ बड़ो को भी बहुत जादा पसंद आने वाली है इसके बाद जो है अब हम लोग गैस पर एक पैन लेंगे जिसमें हम लोग दूट डालने वाले हैं दूट को हमें थोड़ा सा उबाल के गाढ़ा करना है जो दूट हमने अभी डाला है इसमें थोड़ा सा उबाला जाते ही हम लोग इसमें चीनी डाल देंगे चीने डालने के बाद हमें इसे 2-4 मिनट तक ऐसे ही चला चला के पकाते रहना है इसे ना जो दूद है हमारा थोड़ा सा गाड़ा हो जाएगा और बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इसके बाद जो है अब हम लोग इसमें कोको पाउडर डाल देंगे जिसे हम लोग चॉकलिट पाउडर भी बोलते हैं इसे डालने के बाद आप इसे अच्छी तरह से मिला लीजिए उसके बाद हम लोग इसमें एड़ करेंगे तोड़ा सा मिल्क पाउडर मिल्क पाउडर जो हम लोग 2-3 चमश डालेंगे यहाँ पे हमारे चुटी से पैकेट थी तो हमने उसे यूज कर लिया है मिल्क पाउडर को भी डाल के हम लोग अच्छे से चला लेंगे इसके बाद जो हम डालेंगे हमारे बिस्किट का चूरा जो हमने अभी मिक्सिर जार में डाल के पीसा हुआ था इसे डाल करके भी हम लोग जो है अच्छी तरह से इसे मिला लेंगे मिलाने के बाद आपको लगवग गैस दो मिनट तक पकानी है यह थोड़ा सा गाड़ा हो जाए इसके बाद आप इसे ठंडा होने के लिए रख दीजिए और उसके बाद हम लोग इसे फिर से एक बार मिक्सिमें डाल के पीसेंगे मिक्सिमें डाल के चलाने से इसके अंदर के जो लम्स पड़े हुए है वो सारे हट जाएंगे और हमें एकदम सौफ सौफ ती आईसक्रीम खाने मिलेगी हम लोग जो है अब एक बरतन ले लेंगे या कोई डबा ले लीजिए आप उसमें तोड़ा सा कोको पाउडर डाल के हमारा जो बेटर है वो इसमें डाल देंगे इस डबे में डालने के बाद इसे जो हम लोग अच्छी तरह से सेट कर लेंगे Set करने के बाद इसे हम लोग Freezer में रख देंगे तकरीबं 7-8 गھंटे के लिए इतनी देर में ये अच्rec तरह से जंट जाएगा और खाने के लिए एकदम तैयार हो जाएगा हमने इससे 7-8 गुंटे Freezer में रखा था आप देख सकते हैं ये इसल से खाने के लिए तयार हो गया है अब हम इसे अपने मंचायकार में काट सकते हैं आप इस आइसक्रीम को एक बार घर में ज़रूर बना करके देखे और मुझे कॉमेंस में बताएं कि ये कैसी बनी है आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फैमिली और फ्रेंस के साथ शेयर जरूर करें और हाँ यदि आप चैनल पर नए है तो चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले और बेल आइकन पर क्लिक करें बेल आइकन पर क्लिक करने से जैसे ही कोई नई रेसिपी अपलोड होगी आपको तुरेंटी नोटिफिकेशन आपको